हेलो बच्चों, कैसे हो सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे GURUNEETi फॉर NEET 2023 की यूनिट नंबर 16 को, जिसके अंदर हमने इंक्लूड किया है atomic structure, x ray and nuclear physics को। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। Question number 28, ratio of longest wavelengths corresponding to Lyman and Balmer series in hydrogen spectrum. ठीक है, तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में फर्स्ट ऑफ ऑल अपन को वेवलेंथ का रिलेशन मालूम होना चाहिए। 1 over lambda equals to R bracket 1 over n square minus 1 over m square या 1 over n1 square minus 1 over n2 square. R is Rydberg constant. Okay, Lyman series के लिए ये जो n है, इस n की वैल्यू 1 होगी और बामर सीरीज के लिए n की वैल्यू 2 होगी। ठीक है, और लॉन्गेस्ट वेवलेंथ मतलब मिनिमम एनर्जी, मतलब लाइमन सीरीज के लिए लॉन्गेस्ट वेवलेंथ के लिए कंडीशन क्या होगी, n की वैल्यू तो 1 है लेकिन m की वैल्यू 2 हो जाएगी। ठीक है, तो लाइमन सीरीज के लिए अगर अपन बात करें तो लैम्डा एल लिख देता हूं मैं इसको, आर ब्रैकेट 1 ओवर ये 1 आ जाएगा, ठीक है, माइनस 1 ओवर 2, 2 का स्क्वायर 4, तो यहाँ वैल्यू कितनी आ गई, ये 3 बाई 4, तो 3 आर बाय 4। सिमिलर वे से अगर बामर सीरीज की बात करें तो 1 ओवर लैम्डा बी, और इसके लिए लॉन्गेस्ट वेवलेंथ के लिए बात करें तो आर ब्रैकेट 1 ओवर एन की वैल्यू 2, 2 का स्क्वायर 4 माइनस 1 ओवर एन की वैल्यू, एम की वैल्यू 3, 3 का स्क्वायर 9। ठीक है, इसकी वैल्यू अगर अपन देखें तो 5 आर अपॉन में 36 आ गया ये 1 ओवर लैम्डा बी। और हमें रेशियो पूछा है लाइमन का और बामर का। ठीक है, तो लैम्डा एल और लैम्डा बी का रेशियो पूछा है, तो इसको इसमें से डिवाइड कर दो तो lambda L by lambda B आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ आ गया 5 आर बाई 36 और डिवाइड में आ जाएगा 3 आर बाई 4, तो आर से आर कैंसिल आउट हो गया और यहाँ पर ये, अ, 9 आ चुका है, तो यहाँ वैल्यू आ गई 5 बाय 27। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Question number 29, hydrogen atom in ground state is excited by a monochromatic radiation of 975 angstrom. Number of spectral lines in the resulting spectrum emitted will be. थोड़ी सी कैलकुलेशन है इस क्वेश्चन के अंदर। देखिए, इस वेवलेंथ का जो फोटोन है वो इंसिडेंट होता है, तो अगर ये फोटोन अगर इंसिडेंट होगा तो उसके क्रॉसपॉन्डिंग एनर्जी कितनी होगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। एनर्जी अपन आसानी से निकाल सकते हैं, E equals to, uh, H C by lambda, और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बात करें तो 12400 by lambda, lambda in angstrom, तो 975 रख करके अपन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी फाइंड आउट कर सकते हैं। इज इक्वल टू 13.6, ठीक है, जेड की वैल्यू हाइड्रोजन के लिए 1 हो जाएगी, और ग्राउंड स्टेट में है तो यहाँ पर 1 ओवर 1 आ जाएगा, 1 का square 1 minus 1 over N square. ठीक है, मतलब ग्राउंड स्टेट से इलेक्ट्रॉन जो है वो किस, अ, जो स्टेट में जंप कर रहा है, तो इन दोनों को इक्वेट कर देंगे, 13.6 से भी डिवाइड कर देंगे फर्दर, इससे जब सॉल्व करेंगे तो एन की वैल्यू 4 के अराउंड आती है, अप्रोक्सीमेटली 3.9 के अराउंड, मतलब 4 के अराउंड ये वैल्यू आ जाती है। तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो n equals to one to n equals to four में जंप कर चुका है।
अब जब वापस जब इलेक्ट्रॉन, अ, का जब डी एक्साइटेशन होगा तो उस केस में कितने टाइप्स की जो वेवलेंथ के जो फोटॉन्स हैं वो इमिट हो सकते हैं। एक सिंगल एटम की बात करें तो उसके लिए कंडीशन डिफरेंट होती है, लेकिन हाइड्रोजन गैस है जैसे उसके अंदर अगर अपन बात करें तो पॉसिबिलिटी कितनी बनती है, एन इंटू, अगर ग्राउंड स्टेट में आ रहा है तो n into n minus one by two, है ना, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है। तो four into four minus three, uh, four minus one three by two, value कितनी आ गई, सिक्स। तो सिक्स स्पेक्ट्रल लाइंस जो है इस केस में पॉसिबल है। Thirty, consider third orbit of helium H E plus. Using non relativistic approach the speed of electron in this orbit will be, के कांस्टेंट है आप जानते हो, अ, electrostatic force constant, Z given है आपको, प्लांक्स कांस्टेंट वगैरह सब कुछ वैल्यू दे रखी है। वैसे इन वैल्यूज को रखने की इतनी जरूरत है नहीं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि थर्ड ऑर्बिट के अंदर, हाइड्रोजन लाइक एटम के अंदर थर्ड ऑर्बिट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है उसकी रिवॉल्विंग स्पीड कितनी होती है, C by one thirty seven into N square by Z, ये स्पीड है, सॉरी ओके चलिए हाँ, तो वो मैंने रेडियस बता दी थी यहाँ पर। स्पीड की बात करें तो स्पीड होती है C by one thirty seven into Z by N, ठीक है, Z by N. C is the speed of light और ये वन थर्टी सेवन है, और जेड की वैल्यू एच ई प्लस के लिए कितना आ जाएगा, टू, तो C by one thirty seven, uh, into two, और कौन सी ऑर्बिट है, थर्ड ऑर्बिट, तो थ्री से अपन डिवाइड कर देंगे। सी की value three into ten to power eight, divide करके जो सॉल्व करेंगे इसकी वैल्यू तो one point four six into ten to power six metre per second आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Okay, When an alpha particle of mass m moving with velocity v bombards on a heavy nucleus of charge Ze, its distance of closest approach from the nucleus depends on ms. देखिए अल्फा पार्टिकल है और अल्फा पार्टिकल का जो मास है वो m है, ठीक है, और ये v speed से जो है वो लॉन्च किया एक हैवी न्यूक्लियस के पास। हैवी न्यूक्लियस का चार्ज कितना है, प्लस ZE, ठीक है। तो इसकी मोशन से इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आप इसको एज ए रिजिड की तरह कंसीडर कर सकते हो, फिक्स्ड की तरह कंसीडर कर सकते हो। तो पहले काफी डिस्टेंस थी तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, half M V square, potential energy zero क्योंकि डिस्टेंस काफी ज्यादा है, और जब ये पास में आएगा ड्यू टू रिपल्शन रिफ्लेक्ट होकर वापस चला जाएगा, तो ये डिस्टेंस जो है ये हमें फाइंड आउट करनी है। तो जब यहाँ से ये जब वापस रिवर्स होगा तो उस समय वेलोसिटी इसकी कंफर्म जीरो होगी, तो यहाँ काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी, तो पोटेंशियल एनर्जी जो है वो कितनी होनी चाहिए। तो फ्रॉम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन हमने यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी लिख दी पहले, यहाँ पर यहाँ इसके पास केवल पोटेंशियल एनर्जी होगी, और पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, K Q one Q two upon R. So K Q one, Q one is charge on this alpha particle which is two E, ठीक है, टू ई, और यहाँ आ जाएगा जेड ई, इसका charge Q two upon R. तो हमसे पूछा है कि डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच जो आर है वो एम के साथ किस तरीके से डिपेंड कर रहा है, तो आर आप इधर ले जाइए, एम इधर ले जाइए, so R is inversely proportional to M, तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, question number 32, if an electron in a hydrogen atom jumps from third orbit to second orbit, it emits a photon of wavelength lambda. तो 3 से अगर 2 में आया है तो वेवलेंथ लैम्डा का फोटोन इमिट करेगा, तो 1 over lambda is equal to R, है ना। तो, आ, 3 से 2 मतलब बोले तो 1 over 2 square minus 1 over 3 square, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें तो 1 by four minus 1 by nine, ऊपर आ जाएगा 5, है ना, और नीचे आ जाएगा 36। अब ये कह रहा है when it jumps from fourth orbit to third orbit, तो कितनी वेवलेंथ का फोटोन इमिट करेगा, तो लैम्डा डैश मान लो आर, तो फोर्थ से थर्ड में आ रहा है, तो यहाँ थर्ड मतलब 9 माइनस 1 ओवर 16, ठीक है, इसको सॉल्व कर लो तो ऊपर 7 आ गया, seven R by nine into sixteen, ऐसे कर दो आप। तो इन दोनों को आपस में डिवाइड कर दो, डिवाइड करेंगे तो lambda dash upon lambda is equal to यहाँ आ गया five R by thirty six और यहाँ आ जाएगा seven R by nine into sixteen, ठीक है। अब इसको कट कर देते हैं, आर से आर कैंसिल आउट हो गया, आ, यहाँ पर कट करें तो 4 9 4 आ जाएगा, 9 से 9 कैंसिल आउट हुआ तो ये आ जाएगा ट्वेंटी बाय सेवन। तो lambda dash by lambda equals to twenty by seven, then lambda dash equals to twenty by seven lambda, तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए question number 33, Given the value of Rydberg constant is 10 to the power 7 meter inverse, the wavelength of the last line of the Balmer series in hydrogen spectrum will be, ठीक है, वेव नंबर पूछा आपसे, wave number is 1 by lambda, so 1 by lambda is equal to R. Balmer series के लिए बात करें तो स्टार्टिंग जो स्टेट लेंगे अपन एन बराबर वन ही ले, टू लेते हैं, तो 1 बाई टू का स्क्वायर आ जाएगा minus last line means M जो है वो इनफाइनाइट चला जाएगा, तो उसकी वैल्यू 1 ओवर इन्फिनिटी 0 आ जाएगा। सो 1 ओवर लैम्डा जो वेव नंबर है उसी की वैल्यू पूछी यहाँ पर, लैम्डा की वैल्यू नहीं पूछी है, ध्यान रखना क्योंकि यूनिट मीटर इनवर्स है। तो आर की वैल्यू अपन को दे रखा है टेन टू द पावर सेवन और ये 1 बाय फोर आ गया, 1 बाय फोर बोले तो point two five into ten to the power seven metre inverse, तो ten to the power seven two zero point two five आना चाहिए, सेकंड ऑप्शन का करेक्ट हो जाएगा। 34, the ratio of the wavelength of the last line of Balmer series and the last line of the Lyman series is, देखो last line of Balmer series की बात करें लैम्डा बी की, तो R bracket 1 over Balmer series के लिए एन की वैल्यू 2, 2 का स्क्वायर 4, और लास्ट लाइन की बात करें वहां इन्फिनिटी आ जाएगा, वो 0 हो जाएगा। और लाइमन सीरीज के लिए बात करें लैम्डा एल आर, और यहाँ आ जाएगा लाइमन सीरीज के लिए क्या आएगा 1, 1 का स्क्वायर 1 और माइनस 1 ओवर इन्फिनिटी वो 0 हो जाएगा, सही है, बस खत्म। तो अपन से रेशियो पूछा है, है ना, बामर सीरीज और लाइमन सीरीज के लिए, तो आप इसको इसमें से डिवाइड कर सकते हो, है ना। तो lambda B over lambda L, यहाँ पे कितना जाएगा, 4 के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Thirty fifth, the ratio of the kinetic energy to the total energy of an electron in Bohr orbit of the hydrogen atom is. काफी सिंपल है। काइनेटिक एनर्जी और, अ, जो टोटल एनर्जी है, है ना, दोनों का मॉडुलस सेम होता है। काइनेटिक एनर्जी ऑलवेज पॉजिटिव होती है, लेकिन जो टोटल एनर्जी है वो minus of negative of kinetic energy होती है। और पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो वो टोटल एनर्जी का 2 टाइम्स होता है, नेगेटिव में होता है और टोटल एनर्जी का 2 टाइम्स होता है, ठीक है। तो काफी सिंपल सा है ये, तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी का जो रेशियो वन रेशियो वन आता है, लेकिन साइन में बात करें तो ऑब्वियसली टोटल एनर्जी नेगेटिव में होती है, तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। 36, the total energy of electron atom is minus three point four, kinetic energy and potential energy are respectively. देखो टोटल एनर्जी माइनस का 3.4 है तो kinetic energy mod of, uh, total energy होगा, which means 3.4, 3.4 इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, लेकिन potential energy is just double होता है इसका, इस वाले का डबल होता है, डबल कितना आएगा माइनस का 6.8, तो answer first option. 37, for which one of the following Bohr model is not valid? Bohr model is valid only for hydrogenic atoms, ठीक है, हाइड्रोजन लाइक एटम्स, मतलब जिनमें सिंगल इलेक्ट्रॉन हो उसी के लिए वैलिड है, वही देखना है अपन को। ड्यूट्रॉन में ऑब्वियसली अगर अपन बात करें तो ड्यूट्रॉन में सिंगल इलेक्ट्रॉन है तो ये पॉसिबल है। नॉट वैलिड पूछा है तो देखना ये है सिंगली आयनाइज्ड नियॉन एटम, है ना, नियॉन एटम की बात करें, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron का मतलब इतना तो कंफर्म है कि ये सी-, अ, इसमें जो इलेक्ट्रॉन है, नियॉन एटम की बात करें न्यूट्रल एटम, तो इसमें इलेक्ट्रॉन सिंगल नहीं है, और एन ई प्लस भी कर दिया तो भी electron obviously more than one electron है, तो इसका मतलब इस वाले के लिए तो कंफर्म है, अ, बोर मॉडल जो है वैलिड नहीं होगा। तो सेकंड ऑप्शन जो हो गया। हाइड्रोजन एटम के लिए तो होता ही है, एक इलेक्ट्रॉन होता है। Singly ionised helium atom, helium atom में वैसे हीलियम अगर न्यूट्रल है तो उस केस में क्या होगा, हीलियम पे दो इलेक्ट्रॉन होंगे, और एच ई प्लस कर दिया आपने तो एक इलेक्ट्रॉन बचा कि नहीं बचा, इसका मतलब बाकी सब में वैलिड है लेकिन सेकंड में वैलिड नहीं होगा। 38, T1 and T2 be the energy of an electron in the first and second excited states of hydrogen atom respectively according to the Bohr's model of an atom. The ratio of T1 ratio T2 is. देखो first and second, first excited state की बात करें तो n बराबर 2 और थर्ड की बात करें, सेकंड की बात करें तो n बराबर 3, और इनमें टोटल एनर्जी का रेशियो पूछा है, है ना, रेशियो ऑफ टोटल एनर्जी। तो आपको पता होना चाहिए n बराबर 2 की बात करें अगर अपन, एनर्जी क्या होती है, E equals to 13.6, है ना, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, चलो लिख देता हूं मैं, और यहां आ जाएगा 1 अपॉन एन स्क्वायर। हाइड्रोजन की बात हो रही तो, अ, वन ओवर एन स्क्वायर आ ही जाएगा यहाँ पर, बाकी जेड भी आता है ऊपर, जेड स्क्वायर, तो जेड की तो बात ही नहीं हो रही यहाँ पर, जेड तो वन हो जाएगा, तो वन ओवर एन स्क्वायर के ये प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अब एन की वैल्यू अगर टू रख दें तो ये फोर आ गया, सही है, है ना। तो बोर्स मॉडल में इनमें टी वन और टी टू का रेशियो अपन से पूछा है, तो एन की वैल्यू अगर मैं यहाँ टू रख दूं तो टू जो फोर हो जाएगा, और इसमें बात करें तो एन की वैल्यू थ्री रखेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का थर्टीन पॉइंट सिक्स, या आ जाएगा वन अपॉन थ्री का स्क्वायर नाइन, सही है। तो दोनों का ये टी वन है और ये टी टू है, तो T one by T two अगर अपन करेंगे तो दोनों का रेशियो लें, ये तो फोर आ गया ना, टू का स्क्वायर फोर, तो रेशियो लें तो नाइन रेशियो फोर हो जाएगा, सही है। दोनों को डिवाइड करेंगे तो नाइन ऊपर चला जाएगा। चलिए जी, तो अब नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। Thirty ninth, let R1 be the radius of the second stationary orbit and R2 be the radius of the fourth stationary orbit of an electron in the Bohr's model, then R1 by R2 is. Radius का फॉर्मूला क्या होता है, R equals to, ठीक है, A into n square by Z। और हाइड्रोजन एटम की बात हो रही है तो सीधी सी बात है, बोर मॉडल है जो भी है, तो Z की वैल्यू वन रख दो, तो n square के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो R1 तो सेकंड स्टेशनरी ऑर्बिट है, सेकंड बोले तो n बराबर टू, टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर, और फोर्थ स्टेशनरी ऑर्बिट तो सिक्सटीन है ना। तो वन के लिए R1 की बात करें तो वो तो फोर के प्रोपोर्शनल हो गया, और R2 की बात करें तो सिक्सटीन के प्रोपोर्शनल हो गया, और दोनों का रेशियो अगर ले लें R1 by R two, तो फोर बाई सिक्सटीन कितना आएगा, one by four, which mean zero point two five. तो ये भी काफी आसान सा क्वेश्चन है एकदम। तो मॉडर्न फिजिक्स के जो क्वेश्चन चल रहे हैं अभी जो अपन देख रहे हैं, तो पीवाईक्यूज में बात करें तो काफी इजी क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ही आसान, ठीक है। Forty, a certain mass of hydrogen atom is changed to helium by process of fusion. The mass defect in fusion reaction is 0.02866 AMU. The energy liberated per AMU is. तो सिंपल सी बात है कि अपन को एनर्जी पूछी है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितनी रिलीज होगी। देखो बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है, डेल्टा एम सी स्क्वायर, है ना। एनर्जी मास इक्विवेलेंस जो रिलेशन है उससे ही अपने इसको कैलकुलेट करते हैं। तो ये है mass defect which is given 0.02866, और अगर ये एएमयू के अंदर है तो अपन 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो एनर्जी अपन के अपने, अपने पास मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाती है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी 26.68 के राउंड वैल्यू आती है, जिसको अपन राउंड फिगर में बात करें तो 26.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन इसका correct. 41, the half life of a radioactive isotope X is 20 years. It decays to the another element Y which is stable. The two elements X and Y are Y were found to be in the ratio 1 ratio 7 in a sample for a given rock. The age of the rock is estimated to be. देखो हाफ लाइफ अपन को दे रखा 20 इयर्स है, ठीक है, और एक्स एलिमेंट था, लेट्स से इसके नंबर ऑफ न्यूक्लियाई शुरुआत में कितने थे, एन नोट थे, और काफी टाइम जब बात देखते हैं तो एक्स वाई में कन्वर्ट हो जाता है। अब एक्स और वाई के जब सैंपल लेते हैं अपन तो उसमें अपन को मिलता है कि एक्स के अगर एन न्यूक्लियाई हैं तो वाई के सेवन एन है, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियाई तो वो तो सेम ही रहेंगे, मतलब सेवन एन प्लस एन जो है वो एट एन आएगा और एट एन की वैल्यू एन नोट के इक्वल ही होनी चाहिए। तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आई, एन नोट बाई एट। मतलब एक्स जो है उसके अभी एक्टिव न्यूक्लियाई कितने हैं, एन नोट बाई एट के इक्वल है, है ना, प्रेजेंट टाइम में। इसका मतलब इसको मैं लिख सकता हूं एन नोट अपॉन में टू की पावर थ्री। तो कितने हाफ लाइफ्स इसने कवर कर लिए, थ्री हाफ लाइफ्स। और वन हाफ लाइफ बात करें ट्वेंटी ईयर्स है तो ट्वेंटी इंटू थ्री बोले तो सिक्सटी ईयर्स जो है उसको टाइम हो चुका है। करेक्ट आंसर आ जाएगा इसका fourth. Forty two, the binding energy per nucleon of lithium आपको दे रखा है, हीलियम आपको दे रखा है, इनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन आपको गिवन है दोनों की, और एक रिएक्शन दे रखी है आपको, और इसमें आपसे पूछा है कि कितनी एनर्जी जो है वो रिलीज होगी। देखो काफी सिंपल है, लिथियम ये देखो ये तो है अपने पास देखा जाए तो हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन के अंदर सीधी सी बात है एक सिंगल प्रोटॉन है, उसकी कोई बाइंडिंग एनर्जी नहीं है, है ना। न्यूक्लियॉन्स होने चाहिए ना, एक न्यूक्लियस के अंदर बात करें तो न्यूक्लियॉन कितने हैं, एक प्रोटॉन ही तो है, उसकी कोई बाइंडिंग एनर्जी नहीं होगी बेटा। तो यहां पर इसका तो कुछ एग्जिस्टेंस होगा नहीं। इसकी बात करें तो लिथियम को आपको अगर इस रिएक्शन को कंप्लीशन कंप्लीट करना है तो आपको इसको ब्रेक करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा, तो एनर्जी देनी पड़ेगी। और यहां पर हीलियम, दो हीलियम फॉर्म हुए हैं तो यहां से एनर्जी रिलीज होगी, ठीक है, एनर्जी रिलीज होगी। तो एनर्जी कितनी रिलीज होगी, उसमें से जो एनर्जी दी है वो सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, टोटल एनर्जी जो रिलीज होगी वो अपने पास आ जाएगी। तो यहाँ से कितनी एनर्जी रिलीज होगी, दोनों आइडेंटिकल है, four plus four number of nucleo nucleons की बात करें तो एट हो गया ना, एट। और पर न्यूक्लियन जो बाइंडिंग एनर्जी है हीलियम की वो अपन को दे रखी है यहाँ पर सेवन पॉइंट जीरो सिक्स है, तो eight into seven point zero six minus lithium की बात करें नंबर ऑफ न्यूक्लियन सेवन है, सेवन इंटू में फाइव पॉइंट सिक्स जीरो है ना। इसको अगर अपन सॉल्व करें यहाँ पर तो ये एनर्जी आती है अपने पास seventeen point three mega electron volt. Simple calculation है, कैलकुलेशन करके अपन आसानी से फाइंड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री पे आइए। A radio isotope X with half life of half life given आपको decays to Y which is stable. A sample of rock from a cave was found to contain X and Y in the ratio one ratio seven. The age of the rock is. Same concept पर क्वेश्चन आगे देखो, जस्ट अभी जो क्वेश्चन किया, क्वेश्चन किया था उसी पर बेस्ड है। तो एन नोट थे, फिर वन रेशियो सेवन एन और seven N, seven N plus N equals to N naught, which means N equals to N naught by eight. तो कितने हाफ लाइफ्स हो गए, एन नोट अपॉन में टू की पावर थ्री, थ्री हाफ लाइफ्स हो गए। तो one point four into ten to power nine को थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो four point two into ten to power nine years इसका आंसर आ जाएगा, है ना। तो अभी भी जस्ट थोड़ी देर पहले ही हमने क्वेश्चन डिस्कस किया, तो सेम कॉन्सेप्ट पर बेस्ड ये क्वेश्चन था।
44, if radius of aluminium nucleus दे रखा है आपको, इसकी रेडियस आर ए एल है, और एक और एलिमेंट दे रखा है टेलुरियम, इसका रेडियस जो पूछा है न्यूक्लियस का कितना होगा। तो रेडियस का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, R equals to R naught A to the power one by three. A क्या है? नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, है ना, न्यूक्लियस के अंदर। तो यहाँ एल्यूमिनियम के लिए बात करें, ये 27 है, 27 की पावर वन बाई थ्री क्या आएगा, आर ए एल कितना दे रखा है अपन को, ये आ जाएगा 27 की power one by three which means three, है ना, थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन होता है। एंड टेलुरियम के लिए बात करें अपन तो are not into इसमें 125 है, 125 की पावर वन बाई थ्री कितना आएगा, 5 आ जाएगा, खत्म। तो are not की वैल्यू रख दोगे, रख दोगे आप आर ए एल अपॉन में 3, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी 5 R A L by 3। इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें, forty fifth, the half life of a radioactive substance is 30 minutes. तो आपको टी हाफ दे रखा है, the time in minutes taken between 40% decay and 85% decay of the same radioactive substances. तो 40% डीके से 85% जब डीके हो जाएगा उसके बीच में जो टाइम लग रहा है वो टाइम हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो जब 40% डीके हो जाएगा तो कितना बचेगा, एक्टिव की बात करें तो कितना बचेगा, 60%। 60% की बात करें तो n equals to N naught, N by N naught into hundred is 60, right, यही तो है मीनिंग इसका। तो इसका मीनिंग क्या हुआ, 60 है तो 0.6 लिख सकता हूँ N by N naught, 0.6 equals to e to the power minus lambda, मान लीजिए टाइम लग गया टी वन, और जब 85% डीके हो जाएगा तो रिमेनिंग एक्टिव कितना बचेगा, 0.15 बात करें या फिफ्टीन, 15% बात करें तो 0.15 is equal to e to the power minus lambda T two. तो अपन को T two minus T one पूछा है यहाँ पर। अब दोनों को डिवाइड कर दें अपन, डिवाइड करेंगे पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा, ऊपर आ जाएगा 60, नीचे आ जाएगा 15, 16 बाई 15 कितना आ जाएगा 4 equals to e to the power, ये ऊपर ले जाओ तो lambda T two minus T one हो जाएगा ये, सही है। बोथ साइड लॉग ले लो, लॉग लोग इसको लॉग 4 लिख देंगे अपन, बेस ई है ध्यान रखना, बराबर ई हट जाएगा तो लैम्डा ये डेल्टा टी आ गया जो कि हमें कैलकुलेट करना है। 4 को लिख सकते हैं 2 की पावर 2, तो 2 की पावर 2 पावर 2 इधर आ जाएगा और लैम्डा को इधर डिवाइड में ले जाइए, है ना। तो लॉग 2 बाय लैम्डा क्या होता है, टी हाफ ही तो होता है, तो delta T is 2 times of T half and T half is 30, 30 into 2 60 minutes इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। 46, radioactive material A has decay constant 8 lambda and material B has decay constant lambda. Initially they have the same number of nuclei. After what time the number of nuclei, number of nuclei of material B to that of material A will be 1 by E. मतलब कितने टाइम बाद में 1 by E होगा, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले Na, है ना, A के कितने न्यूक्लियाई बचेंगे टी टाइम बाद में, तो Na equals to N naught E to the power A का डी की कांस्टेंट एट लैम्डा है तो e to the power minus eight lambda T. And similarly B के जो एक्टिव न्यूक्लियाई होंगे एन बी इक्वल्स टू, इसके भी सेम थे शुरुआत में, दोनों के नंबर ऑफ न्यूक्लियाई सेम थे, N naught e to the power minus B का लैम्डा जो है वो लैम्डा के बराबर है तो माइनस लैम्डा टी। अब ये कह रहा है कि हमको कि N B by N A, देखो ratio the number of nuclei of B to that of A, N B by N A, मतलब इसमें इसको डिवाइड करना है। So N B by N A is one by E, ठीक है, वन बाई ई, तो इसमें इसको डिवाइड करें, एन नोट से एन नोट कट जाएगा, तो e to the power minus lambda T upon में e to the power minus eight lambda T. यहां से देखें तो यहां पर वैल्यू आ रही है अपने पास e to the power seven lambda T, ये तो प्लस हो जाएगा, ऊपर जाएगा, पावर पॉजिटिव हो जाएगी। या वन बाई ई है, वन बाई ई को ऊपर लेके जाओगे तो ई की पावर माइनस वन, तो सेवन लैम्डा टी बराबर minus one, then T is equal to कितना आ गया यहाँ पर minus one over seven lambda. अब आंसर तो ये आ रहा है इसके अकॉर्डिंग, बट टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता जी, लैम्डा तो पॉजिटिव हुआ ऑलवेज, टाइम नेगेटिव कैसे हो गया? तो इस क्वेश्चन में थोड़ी मिस्टेक थी, NEET ने ये क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया था। तो number of nuclei of material B लिखा है ना यहाँ पर, number of nuclei of material A to that of B करना था इसमें, तो उस केस में आता वन ओवर सेवन लैम्डा, मतलब हमने जो N B by N A किया ना यहाँ पर, वो N A by N A B होना चाहिए, तो उस केस में फर्स्ट ऑप्शन आता, ठीक है। तो यहाँ पर ये NEET से मिस्टेक हो गई थी। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। For a radioactive material half life is ten minutes, if initially there are 600 number of nuclei, the time taken in minutes for the disintegration of 450 nuclei is 450 nuclei जो है डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं, तो रिमेनिंग कितने हैं, 600 माइनस 450 मतलब 150। तो अब जो n जो एक्टिव न्यूक्लियाई हैं वो 150 हैं जी, एन नोट कितने थे 600। अगर मैं एन नोट में एन को डिवाइड कर दूं या एन की बात करें तो क्या मैं एन को ऐसा लिख सकता हूं 600 बाई 4, 4 से डिवाइड कर दूंगा तो 150 आएगा यहां पर। इसका मतलब ये एन नोट अपॉन में 2 की पावर 2 ही तो है, तो कितने हाफ लाइफ हुए यहाँ पर दो, और हाफ लाइफ अपन को दे रखा है 10, 10 इंटू टू मतलब 20 मिनट्स, तो 20 मिनट्स इसको टाइम लगा। तो आप गौर कर रहे होंगे हाफ लाइफ पर बेस्ड है ना, N equals to N naught upon two की पावर एन पर बेस्ड, ऐसे क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं NEET के अंदर और काफी आसान है। थोड़ा सा अगर प्रैक्टिस कर ली जाए इस टाइप के क्वेश्चंस पे, 5-10 क्वेश्चन भी निकाल लिए जाए तो सफिशिएंट होता है, आप आराम से ऐसे क्वेश्चन फाइट कर सकते हो। Forty eighth, the energy equivalent of 0.5 gram of substances, तो इसकी एनर्जी हमें यहाँ पर कैलकुलेट करनी है। अब वैसे ये क्वेश्चन कुछ भी नहीं है देखा जाए तो, क्योंकि E equals to M C square पर बेस्ड ये क्वेश्चन है, मास के अकॉर्डिंग, मास के इक्विवेलेंट एनर्जी कितनी होगी यहाँ पर, तो 0.5 ग्राम है, ग्राम को 10 to the power minus three से मल्टीप्लाई कर दो, केजी में आ गया। C speed of light 3 into ten to the power 8, squaring करोगे तो 9 into ten to the power 8 का आ जाएगा यहाँ पर 16, तो इसको 9 इंटू 0.5 करें तो 4.5 आ गया, और 10 टू the power 16 और 10 टू the power minus three तो ये आ गया 13, तो 4.5 ten to the power 13 joule इसका आंसर आ जाएगा। फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो काफी आसान सा क्वेश्चन है ये।
Forty ninth, when a uranium, uranium आपको न्यूक्लियस दे रखा है, is bombarded with a neutron, it generates krypton 89, 3 neutrons भी इसके साथ रिलीज हो रहे हैं, तो बताइए साथ में कौन सा डॉटर न्यूक्लियस जो है वो इससे जो है जनरेट होगा। तो यूरेनियम 235, ठीक है, 92, इस पे स्लो न्यूट्रॉन का अटैक अटैक करवाया आपने, क्रिप्टॉन बन गया 36 89, एक और एलिमेंट जनरेट होगा साथ में, उसको मैं एक्स लिख देता हूं, और प्लस में 3 न्यूट्रॉन्स 3 0 एंड 1, ठीक है। तो इसका मास एटॉमिक नंबर कितना होना चाहिए, मास नंबर कितना होना चाहिए, आसानी से फाइंड कर सकते हैं अपन। तो इनको सम कर दो, एटॉमिक नंबर देखो इसका 0, इसका 92, तो 92 आना चाहिए। यहाँ पे कितना 36, अब इसका पता नहीं कितना आना चाहिए, कुछ भी मान लो, लेट से एन मान लो, तो 36 प्लस एन, और न्यूट्रॉन का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है तो एन यहाँ पे 0 रहेगा। तो एन इक्वल्स टू कितना आ गया यहाँ पर 92 माइनस 36, सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा 6, और यहाँ कितना आ गया 8 माइनस 3 56, 56 अपन को देखना है, 56 इसमें मिल रहा है बेरियम में, तो बेरियम के अंदर ये मिल रहा है 56, तो ऊपर वाले चेक करने की जरूरत ही नहीं, वैसे चेक करना जो कर सकते हो आप, क्योंकि 235 plus 1 is equal to 89, या एम मान लो 89 plus M plus 3, 3 into 1 3, solve कर लो, उससे 144 ही आएगा। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। 50, the half life of radioactive nuclide is, uh, 100 hours, the fraction of original activity that will remain after 150 hours would be, ठीक है, कितनी एक्टिविटी जो है वो रहेगी फ्रैक्शनल जो है, तो R equals to R naught e to the power minus lambda T. R by R naught आपको दे रखा है, कितना है आर बाय are not पूछा है मतलब आपसे, so R by R naught fractional value पूछी है, तो e to the power minus lambda, lambda होता है log 2 by T half, so log 2 by T half, T half is 100 hours, ठीक है, और इंटू टी 150, 150 से मल्टीप्लाई कर दो इसको, 0 0 कट गया, ये 5 से काट दो तो 2, ये 3 आ गया, तो मतलब इसकी वैल्यू एक्चुअल में देखा जाए ये आ रही है, देखो e to the power minus ये 3 बाई टू आगे रख दो और यहाँ आ गया लॉग 2, सिंपल। अब इस माइनस का 3 बाई टू आपको पता मल्टीप्लाई में तो पावर में ले जा सकते हो, तो वैल्यू आ जाएगी e to the power log base e 2 की पावर माइनस का 3 बाई टू आ गया। अब लॉग बेस ई ये ई है तो ये हट जाता है पूरा पूरा, वैल्यू आ जाएगी 2 की पावर माइनस का 3 by two, which means 1 over 2 की पावर 3 बाई टू, और 2 की पावर 3 बाई टू क्या लिख सकते हैं, 1 upon two root two, 1 upon two root two. तो करेक्ट ऑप्शन इसका क्या आ जाएगा, first. 51, a nucleus with mass number 240 breaks into two fragments, each of mass number 120, and the binding energy per nucleon of the unfragmented nuclei is 7.6, while the that of fragments is 8.5 MeV. वही बात आ गई, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन वाला कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हमने क्वेश्चन पहले भी किया था। तो जो प्रोडक्ट है, है ना, प्रोडक्ट जब बनता है तो ये ध्यान रखना है बाइंडिंग एनर्जी के बराबर एनर्जी रिलीज हो रही है एक तरीके से, और रिएक्टेंट जो है वो जब ब्रेक होता है तो उसको एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। तो जो रिएक्टेंट है उसकी एनर्जी को, बाइंडिंग एनर्जी को प्रोडक्ट वाली बाइंडिंग एनर्जी से सब्ट्रैक्ट करना है। अपन को बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन दे रखा है तो नंबर ऑफ न्यूक्लियन से मल्टीप्लाई जरूर करना है अपन को, ठीक है। तो कितने बने, 120 के दो आइडेंटिकल है ना, सेम मास के दो आपको फ्रेगमेंट्स मिले, तो 120 एंड 120 टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियाई तो वही आएंगे, न्यूक्लियंस जो है 240 रहेगा, 240। और बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन कितना दे रखा है इसका, इसका गिवन अपन को 8.5 है ना, while that fragments is 8.5, तो 8.5 से मल्टीप्लाई कर दो, माइनस अब आ गया पेरेंट जो न्यूक्लियाई है उसके लिए बात कर रहे हैं अपन, उसमें भी नंबर ऑफ न्यूक्लियंस कितने 240 और इनटू में 7.6। बस कुछ नहीं करना, इसको इसमें सब्ट्रैक्ट करना है, सॉल्व करना है, और इसकी वैल्यू अराउंड आ जाएगी 216 mega electron volt. Simple calculation है और कुछ नहीं है। 52 ए रेडियो एक्टिव न्यूक्लियस, आपको न्यूक्लियस दे रखा है, एक एलिमेंट दे रखा है, spontaneous decay in the sequence, ये कुछ सीक्वेंस दे रखा है आपको, और अपन से पूछा है यहाँ पर कि जो यहाँ पर जो भी ये एलिमेंट्स बन रहे हैं, एक्स से बी, बी से सी, सी से डी, तो इसमें पॉसिबल डीके कौन सा हो रहे हैं। अगर आप फर्स्ट वाले में बात करें तो Z डिक्रीज हो गया, Z minus one हो गया। अगर अल्फा पार्टिकल रिलीज होता तो Z में कितने का इफेक्ट पड़ता, 2 का इफेक्ट पड़ता, तो अल्फा तो नहीं है। Z अगर एक सब्ट्रैक्ट हुआ है that means proton, number of protons decrease हो गए, तो प्रोटॉन का डीके हो रहा है यहां पर, और प्रोटॉन का डीके होकर के क्या बनता है, एक तो न्यूट्रॉन बनता है और एक beta positive, beta positive particle जो है उसका इमिशन होता है। तो यहां पर बीटा पॉजिटिव कंफर्म इमिशन होगा, बीटा पॉजिटिव फर्स्ट वाले में, बीटा पॉजिटिव देखो सेकंड ऑप्शन में ही है पहला। अगला चेक कर लेते हैं, आ जाओ, Z minus one से Z minus three में जा रहा है, तो एटॉमिक नंबर में चार का, सॉरी टू का डिक्रीमेंट हो रहा है, देखो अगर गौर करें तो Z minus one से Z minus three, तो टू का डिक्रीमेंट हो रहा है, इसका मतलब अल्फा पार्टिकल कंफर्म रिलीज हुआ यहाँ से, अल्फा हो गया। और अगले की बात करें Z minus three से Z minus two, मतलब इंक्रीज हो गया, इंक्रीज होने का मतलब क्या हुआ, बीटा माइनस पार्टिकल का इमिशन हुआ है, तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। 53 in the given nuclear reaction the element X is, element X के बारे में पूछा। अब ये देखो ये ई पॉजिटिव देख रहा है, इसका मतलब बीटा पॉजिटिव पार्टिकल का इमिशन हुआ है, और बीटा पॉजिटिव इमिट अगर हुआ है इसका मतलब प्रोटॉन का डीके हुआ है, यहाँ पर प्रोटॉन न्यूट्रॉन में टूटा है, तो मास नंबर पे तो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं, लेकिन एटॉमिक नंबर पर एक का डिक्रीमेंट हो जाएगा, है ना। तो ये बीटा प्लस है, प्रोटॉन डीके हुआ है, तो यहाँ पर ये 10 आ जाएगा, नंबर ऑफ प्रोटॉन डिक्रीज हो गया, लेकिन यहाँ पर 22 ही 22 रहेगा, है ना। 10 नियॉन का ही होता है, तो देखो 10, 23 नियॉन दे रखा है, यहाँ पर 10 22 दे रखा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर 22 ही आएगा, है ना, उस पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
54, a nucleus of mass number 189 splits into two nuclei having mass number 125 64. The ratio of the radius of the two daughter nuclei respectively will be. Radius का रेशियो पूछा है जी, और रेडियस का फॉर्मूला आपको पता ही है न्यूक्लियस की, r equals to R naught a to the power one by three होता है। अब देखो 125 रख दो इसकी जगह, तो 125 की पावर वन बाई थ्री कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। फिर 64 रख देना, 64 रखोगे तो 4 की पावर वन बाई, अ, फोर की पावर, अ, थ्री जो है वो 64 होता है, तो यहाँ पर जब रखोगे 64 तो कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। अब रेशियो ही तो पूछा है, इन, इन डॉटर न्यूक्लियाई का जो रेडियस है उसका रेशियो पूछा आपसे, तो 5 रेशियो 4 इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, एकदम लल्लू सा सिंपल सा क्वेश्चन है ये। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फिफ्थ पे चलिए। Given below are two statements. Statement 1 दे रखा है अपन को, the law of radioactive decay states that the number of total, uh, number, uh, that the number of nuclei undergoing the decay per unit time is inversely proportional to the total number of nuclei in that sample. मतलब माइनस का dn by dt है ना, that the number of nuclei undergoing the decay per unit time, तो dn by dt हो गया एक तरीके से, is inversely proportional to the total number of nuclei in that sample. Total number of nuclei अगर अपन मान ले, एक्टिव न्यूक्लियाई की भी बात कर रही है, चलो वो भी मान लेते हैं, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एन बोल रहा है। और अगर टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियाई की बात करें तो क्योंकि जो डीके हुए हैं वो भी तो न्यूक्लियाई काउंट होंगे वहां पर, तो उसको अपन एन नोट से मेंशन कर सकते हैं, तो वो तो एकदम ही गलत हो गया। तो यहां पर भी अगर एन भी कंसीडर करें तो वन ओवर एन बोल रहा है ये, तो ये तो गलत हो गया ना statement. Statement 1 is incorrect, inversely proportional तो नहीं होगा भैया, प्रोपोर्शनल होगा, क्योंकि minus D N by D T proportional to या equals to lambda into N, and then फिर उसको इंटीग्रेट करते हैं अपन। स्टेटमेंट 2 बोल रहा है the half life of radio, radionuclide is sum of the life time of all nuclei divided by the initial concentration of the nuclei at time t equals to 0। तो ये कह रहा है हाफ लाइफ जो है टी हाफ, कह रहा है कि टी हाफ जो है sum of the life time of all nuclei, जितने भी न्यूक्लियाई है ना सबका लाइफ टाइम जो है उसको सबको, सबको ऐड कर दो, टी वन टी टू जितने भी हैं न्यूक्लियाई, और अपॉन एन नोट रख दो, आपके पास टी हाफ आ जाएगा। क्या ऐसा है? नहीं, गलत है ये, क्योंकि अगर अपन हर न्यूक्लियाई की बात करें उसका अगर, अ, जो लाइफ टाइम है उसको अगर अपन फाइंड आउट करें तो बता नहीं सकते हैं। आप यही कहोगे कि हो सकता है कि एक न्यूक्लियाई जो है वो इमीडिएटली जो है वो डीके हो गया हो, और उस सैंपल में से हो सकता है कुछ न्यूक्लियाई ऐसे भी हों जो कि इनफाइनाइट टाइम तक डीके नहीं हुआ उनका। तो यहाँ पर जो ऊपर वाला जो पार्ट है वो तो इनफाइनाइट तक जा सकता है, जाएगा ऑब्वियसली, और एन नोट से डिवाइड करोगे तो वो तो जीरो आ जाएगी वैल्यू। नहीं आए बात समझ में, है ना? तो ऐसा है, तो ये भी क्या है, इनकरेक्ट है, क्योंकि हाफ लाइफ कितना होता है, लॉग टू बाय लैम्डा। तो statement 1 and statement 2 both are incorrect, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ।
Fifty six, at an instant two elements x1 and x2 have same number of radioactive atoms. If the decay constant is, uh, for x1 is 10 lambda and for x2 is lambda respectively, then the time when the ratio of their atoms becomes 1 by e respectively will be. Same ditto question ऐसा पहले भी आया था, आपको पता है। चलो तो x1 के लिए बात करें तो n1 equals to initial same थे n naught e to the power minus, अब x1 का जो है डीके कांस्टेंट वो 10 लैम्डा है तो 10 लैम्डा इंटू टी, और n2 x2 की बात करें तो n naught e to the power minus lambda into t, ये दे रखा है अपन को। और ये कह रहा है कि, कि इनका रेशियो जो है वन बाई ई कितने टाइम बाद होगा, तो अब ये कह रहा है डायरेक्ट इन दोनों का रेशियो लो और वन बाई ई कर दो, एन नोट से एन नोट का कट गया, ये इसको ऊपर लेके जाओ तो e to the power minus nine lambda t हो गया, यहाँ इसको ऊपर लेके जाओ तो ई की पावर माइनस वन हो गया, बेस सेम है तो पावर भी सेम होगी, तो minus nine lambda t equals to minus one, minus minus cut गया, टी बराबर आ गया वन ओवर नाइन लैम्डा, तो इसका आंसर क्या जाएगा वन ओवर नाइन लैम्डा। अब ये क्वेश्चन सही दिया इन्होंने, है ना, तो उस पिछले क्वेश्चन के अंदर जो रेशियो था ना वो उल्टा पूछ लिया था, इसलिए वो वहां पर माइनस के, माइनस की दिक्कत आ रही थी, तो वो गड़बड़ हो गया था। तो ये था आपका GURUNEETi नंबर 16। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और बेसिकली अगर देखा जाए तो मॉडर्न फिजिक्स से जो क्वेश्चंस आते हैं NEET के अंदर काफ़ी सिंपल हैं, रेडियो एक्टिविटी से बेस्ड क्वेश्चंस काफ़ी सारे हैं, है ना, और एकदम बेसिक बेसिक जैसे एनसीईआरटी में जो भी पॉइंट्स अपन को दे रखे हैं तो उन्हीं पर ही बेस्ड बेसिक सिंपल क्वेश्चन जो हैं फ्रेम होते हैं। Thank you.